हेलो फ्रेंड्स, यदि आप आईटीआई के ट्रेनी हैं और किसी भी वर्ष में आपने अपना आईटीआई को पास किया है दोस्तों, तो ऐसी स्थिति में आप अपने मोबाइल फ़ोन के ज़रिए ही अपना कंसोलिडेट जो marksheet होता है उसे डाउनलोड कर सकते हैं। साथियों, इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको अपने मोबाइल स्क्रीन के ऊपर आ जाना है और क्रोम ब्राउज़र को खोल लेना है। खोल लेने के बाद दोस्तों आपको टाइप करना है एन सी वी टी, ठीक है। क्या टाइप कीजिएगा तो एन सी वी टी, यहाँ पे आपको टाइप कर लेना है N C V T M I S dot G O V dot in. ये डी जी टी का ऑफिशियल वेबसाइट है, इसे आपको सर्च कर लेना है। जैसे ही दोस्तों इसे आप सर्च करते हैं, इसका ऑफिशियल इंटरफेस कुछ इस तरह से आपको दिखता है। यहाँ पे कई सारे आपको ऑप्शंस नज़र आ रहे होंगे, जैसे कि होम का, आईटीआई का, ट्रेनी का, verification, instruction, examiner, calendar, functionalities, grading, C F I, help जैसे कई सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाते हैं। साथियों, आपको ट्रेनी के ऊपर क्लिक कर लेना है। स्क्रीन के ऊपर आप देख पा रहे होंगे मेरा जो यहाँ पे विंडो है वो ट्रेनी के ऊपर है, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे फिर से कई सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाते हैं, ट्रेनी सर्च का, trainee verification, trainee verification before H T, trainee profile. So दोस्तों आपको ट्रेनी प्रोफाइल के ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे ही ट्रेनी प्रोफाइल के ऊपर आप क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपसे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर पूछा जाता है। देखिए दोस्तों, रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे पूछा जा रहा है। यहाँ पे आपका father name, date of birth, enter up image, जो इमेज दिया गया है, कैप्चा दिया गया है, इस कैप्चा को भर लेना है। रिमेंबर मी का चेकबॉक्स दिया गया है, इसे टिक कर लेना है। उसके बाद सबमिट कर देना है। ध्यान रहे दोस्तों, यहाँ पे जब आप रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे तो रजिस्ट्रेशन नंबर में आपका दो जीरो होता है पहले, ठीक है। तो, तो दोनों जीरो को आपको हटा लेना है, उसके जगह पे कैपिटल आर डाल देना है। बाकी दोनों जीरो के बाद जितने भी लेटर्स होंगे वो सारे लेटर्स को यहाँ पे आपको सबमिट कर देना है, ठीक है। उसके बाद सही सही आपका गार्जियन नेम, अपना नेम और डेट ऑफ बर्थ फिल कर लेना और फिर सबमिट कर लेना है। चलिए दोस्तों, मैं फटाफट यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और सारा कुछ डिटेल भर लेता हूँ और फिर सबमिट कर लेता हूँ। तो दोस्तों स्क्रीन के ऊपर आप देख पा रहे होंगे मैंने सारा कुछ डिटेल यहाँ पे भर लिया है। देखिए रजिस्ट्रेशन नंबर मैंने डालने वक्त यहाँ पे आर लगाया है, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। शुरू में दो जीरो होता है, वो जीरो को हटा करके आपको कैपिटल आर लगाना है। उसके बाद एज it is जितने भी लेटर्स होंगे, जितने भी अंक होंगे, सारे अंक को आपको डाल देना है। उसके बाद सही सही guardian name, date of birth यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे रिमेंबर मी का जो चेकबॉक्स है उसे टिक कर देना है। सबमिट वाला बटन आपको दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे आपको सबमिट करके दिखाता हूँ। दोस्तों जैसे ही आप सबमिट करते हैं आपका पूरा प्रोफाइल आपको देखने को मिल जाता है। आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाना है और नीचे आने के क्रम में दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल पा रहा होगा, देख पा रहे होंगे यहाँ पे व्यू सीबीटी एग्जाम सेंटर, यहाँ पे सबमिट लिखा हुआ है, यहाँ पे प्रिंट सर्टिफिकेट, यहाँ पे प्रिंट कंसोलिडेट marksheet, ठीक है। तो सिंपली दोस्तों आपको प्रिंट consolidated marksheet के ऊपर क्लिक कर लेना है।
सो दोस्तों, जैसे ही आप प्रिंट consolidated marksheet के ऊपर क्लिक करते हैं, आपका जो marksheet होता है वो डाउनलोड हो जाता है। उसके बाद उस marksheet का आप जहाँ पे भी उपयोग करना चाहें उपयोग कर सकते हैं। और ये ध्यान रखना है दोस्तों, जो आपको marksheet आपके कॉलेज से मिलता है और यहाँ से जो marksheet आप डाउनलोड करते हैं, दोनों का वैल्यू समान होता है। आप जहाँ मर्जी आप अपने हिसाब से इसका उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों, ध्यान रखने वाली बात यह है कि जो वन ईयर का कोर्स होता है, जैसे डीजल मैकेनिक का, वेल्डर का और दूसरे कोर्स होते हैं, इन सभी कोर्स के लिए यहाँ पे consolidated marksheet download नहीं होता है। बाकी जो दो ईयर वाले कोर्स होते हैं, जैसे इलेक्ट्रीशियन, फीटर, मोटर मैकेनिक, ये सारे कोर्स के लिए आपका consolidated marksheet download हो जाता है। उम्मीद करते हैं साथियों ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।